Hello guys, welcome to your YouTube channel pupil teacher. तो कैसे हो आप सब? आशा है कि सब बढ़िया होगे, स्वस्थ होगे और आपकी competitive exam की प्रिपरेशन में बहुत अच्छी चली होगी। फिलहाल आज की वीडियो में हम बात करेंगे प्रेपोजिशन के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये हमारे एक्सरसाइज टाइप क्वेश्चन होने वाले हैं, जिसमें कि हम थोड़ा बहुत रूल के बारे में भी डिस्कस करेंगे। फिलहाल रूल से रिलेटेड मैंने वीडियोस बनाई है पहले, अगर आपने चैनल पे नहीं देखी है तो आप चैनल पे जाके देख सकते हो। तो आज की वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, he prefers tea dash coffee. तो कहीं पे भी आपके पास प्रेफर्स आता है और उसके बाद कोई भी टू वर्ड्स आते हैं आपके, जैसे कि टी डैश कॉफ़ी, तो आप हमेशा वहाँ पे टू प्रेपोजिशन का यूज़ करोगे। जैसे कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है, he prefers tea to coffee. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, I am fond dash music. तो यहाँ पे जो आप प्रेपोजिशन यूज़ करोगे वो आपका ऑफ प्रेपोजिशन है और ये आपके पास यहाँ फिक्स प्रेपोजिशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारे पास, my wife has been suffering dash fever for two days. देखो जब तो आपके पास जैसे टू डेज है उससे पहले देखो फॉर लगा हुआ है, और जब आपका पूरा प्रॉपर बताया जाता है तो आप वहाँ पे हमेशा फ्रॉम का यूज़ करते हो। जैसे कि यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, my wife has been suffering from fever for two days. तो यहाँ ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारे पास, the teacher congratulated dash her success. तो यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेटेड होगा तो वहाँ ऑन होता है, अगर कॉन्ग्रेचुलेट होता है वहाँ पे अपॉन होता है। तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे ऑन का प्रेपोजिशन का, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ बिल्कुल सही है, the teacher congratulated on her success. Next question है हमारे पास question number fifth, Gandhi ji was born dash 1869। तो आपको याद होगा जो इन प्रेपोजिशन है उसका यूज़ किया जाता है अगर हमारे पास कोई ईयर्स दी होती है, सन वगैरह। ज़्यादातर जब किसी का डेट ऑफ बर्थ के बारे में बात होती है, जैसे कि Gandhi ji was born in 1869। तो यहाँ पे जो आपका सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर बी। कहीं पे भी आपके पास डेट ऑफ बर्थ दी होती है या कोई बॉर्न हुआ हुआ है तो वहाँ पे और उसकी ईयर्स दे रखी होती है, तो वहाँ पे आप हमेशा इन प्रेपोजिशन का यूज़ करते हो, इसको आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास, the aeroplane was flying dash the cloud. जो एरोप्लेन है वो क्या है, क्लाउड्स के ऊपर से क्या है फ्लाई कर रहा है। तो यहाँ पे आप हमेशा अबव का यूज़ करोगे, फ्लाइंग अबव द क्लाउड। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है, the aeroplane was flying above the cloud. Next question number seventh है हमारे पास, the police inspector enquiry dash the case. जो पुलिस इंस्पेक्टर थे उन्होंने क्या है इंक्वायरी की है केस की, यानी कि वो क्या है केस के गहराई तक गए, केस के अंदर गए, आखिर जो केस है, आखिर जो मामला है वो क्या है, क्यों है, पूरी इंक्वायरी की। जब आप किसी भी चीज़ के अंदर जाते हो तो आप इनटू का यूज़ करते हो, तो यहाँ पे भी आपका इनटू का यूज़ होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है, the police inspector inquiry into the case. तो कहीं पे भी आप किसी भी चीज़ के अंदर गहराई तक जाते हो, डीपली तक जाते हो, डेप्थ तक जाते हो, आप हमेशा इनटू का यूज़ करते हो, या कोई छोटा सा चेंज क्यों ना हो जाए तो वहाँ पे भी आप हमेशा इनटू का यूज़ करते हो। नेक्स्ट आपके पास question number eight, the car is running dash seventy kilometre an hour. तो अगर आपके पास स्पीड बताई गई होती है तो वहाँ आप कौन सा प्रेपोजिशन यूज़ करते हो वो मैंने आपको बताया है। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताना, आखिर क्वेश्चन नंबर एट्थ में कौन सा प्रेपोजिशन यूज़ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है हमारे पास, he complain dash his classmate. अगर आप कभी भी किसी की भी कंप्लेंट करते हो, शिकायत करते हो, तो आप हमेशा उसके अगेंस्ट जाते हो, उसके अगेंस्ट वर्क करते हो। तो यहाँ पे आप अगेंस्ट जो प्रेपोजिशन है उसका यूज़ करोगे, he complaint against his classmate. तो कहीं पे भी आप किसी की शिकायत करोगे वहाँ पे ज़्यादातर आपका जो अगेंस्ट प्रेपोजिशन है उसका यूज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेंथ है हमारे पास, distribute these apples dash the children. तो चिल्ड्रन आपको पता है यहाँ पे बहुत सारे बच्चों की बात हो रही है, ना ही दो बच्चों की बात हो रही है। दो बच्चों की बात होती है, अगर हम कोई चीज़ को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो डिस्टिंग्विश करते हैं तो वहाँ हम बिटवीन का यूज़ करते हैं। बट अगर दो से ज़्यादा बच्चों के बीच या किसी भी पर्सन के बीच हम किसी भी चीज़ को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो हम वहाँ पे अमंग का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है, distributed these apples among the children. तो याद रखना जहाँ पे दो से ज़्यादा चीज़ों को आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे, दो से ज़्यादा चीज़ों के बीच, तो वहाँ आप अमंग का यूज़ करोगे। अगर किसी दो पर्सन के बीच की बात है, कोई, कोई डिस्ट्रीब्यूशन हो रही है, डिस्टिंग्विश हो रही है, तो आप बिटवीन का यूज़ करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, ये हमारे पास फिक्स प्रेपोजिशन है। कहीं पे भी आपका एम या एम्ड आता है तो वहाँ पे आप हमेशा जो एट प्रेपोजिशन है उसका यूज़ करते हो। जैसे कि यहाँ है he aimed his pistol dash the criminal. तो यहाँ पे क्या है, एम्ड वर्ड है, कहीं पे भी एम होता है वहाँ आप एट प्रेपोजिशन का यूज़ करोगे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है हमारे पास, what is the time dash your watch. तो यहाँ पे आप हमेशा जो बाय प्रेपोजिशन है उसका यूज करोगे, what is the time by your watch. Next question number thirteen है हमारे पास, my neighbours is jealousy dash me. तो यहाँ पे जो जेलसी है इसके बाद जो प्रेपोजिशन का यूज होगा वो हमारे पास ऑफ प्रेपोजिशन का यूज होगा। My neighbours is jealous of me. तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी है आपका वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारे पास, his teacher ordered him to write dash ink. तो जब भी आपके पास इस तरीके का वर्ड आता है कि उसके टीचर ने क्या है उसको ऑर्डर दिया कि तुम इंक से लिखो, तो आप वहाँ पे हमेशा जो इन प्रेपोजिशन है उसका यूज़ करोगे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है यहाँ पे।
His teacher ordered him to write in ink. Next question number 15 है हमारे पास, the dog sprang dash the table. तो यहाँ पे आप आखिर कौन सा प्रेपोजिशन यूज़ करोगे? तो यहाँ पे हमारा जो अपॉन प्रेपोजिशन है उसका यूज़ होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 है हमारे पास, I was born dash 1986। तो मैंने अभी अभी आपको कहा था कभी भी आपके पास डेट ऑफ बर्थ बताई जाती है, यानी कि आपका जन्म कब हुआ था, साथ ही साथ उसमें ईयर होगी जैसे कि 1986, तो वहाँ पे आप हमेशा जो इन प्रेपोजिशन है उसका यूज़ करोगे। तो यहाँ पे भी आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, in. I was born in 1986। Next question number 17 है हमारे पास, I have been a journalist dash 2 years. तो देखो मैंने आपको जब रूल्स बताए थे, अगर आपके पास कभी भी 2 years, 1 days, 2 days, 3 days properly बताया जाता है कितने डेज कितने ईयर की बात हो रही है, तो आप वहाँ पे हमेशा फॉर प्रेपोजिशन का यूज़ करोगे। It means यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, for. I have been a journalist for 2 years. Next question number 18 है हमारे पास, she shows great ability dash mathematics. तो कभी भी एबिलिटीज़ की बात होती है तो आप हमेशा एट प्रेपोजिशन का यूज़ करते हो। She shows great ability at mathematics, यानी कि यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी है आपका वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 19 है हमारे पास, you are afraid dash spider. कभी भी डर की बात होती है, अफ्रेड की बात होती है, तो आप हमेशा फिक्स प्रेपोजिशन यूज़ करोगे वहाँ पे ऑफ, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। Are you afraid of spider, तो यहाँ पे जो है प्रेपोजिशन ऑफ का यूज़ होगा। नेक्स्ट हमारे पास, I entirely agree dash you. देखो अगर आपके पास एग्री वर्ड होता है और उसके बाद क्या है, आप यू का बात करो, किसी यू की मीन किसी पर्सन की बात करोगे एग्री के बाद, तो आप हमेशा विद का प्रेपोजिशन का यूज़ करोगे। ये आपने नोट डाउन करना, ये आपका फिक्स प्रेपोजिशन है। अगर आपका कभी भी एग्री के बाद कोई भी पर्सन की बात होगी तो आप हमेशा विद का यूज़ करोगे, जैसे कि I entirely agree with you, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 है हमारे पास, we agree dash most things. अगर आप किसी थिंग्स, बहुत सारी चीज़ों से एग्री कर रहे हो तो आप वहाँ पे अबाउट का यूज़ करोगे, बहुत सारी, तो यहाँ पे जो थिंग्स थी बहुत सारी मतलब मोस्ट थिंग्स, तो यहाँ पे आप यूज़ करोगे अबाउट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। We agree about most things, इस तरीके से आपने याद में रखना है। क्वेश्चन नंबर 22 है हमारे पास, I will agree dash your suggestion. सबसे पहले हमने बात की अभी यहाँ पे एग्री अगर होगा किसी पर्सन के साथ तो आप विद का यूज़ करोगे। अगर आपका एग्री होगा बहुत सारी थिंग्स के साथ तो आप अबाउट का यूज़ करोगे।
बट अगर आपका कोई एग्री वर्ड यूज होएगा किसी सजेशन के साथ, या हम यूअर को ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं देंगे, हम यहाँ सजेशन को देंगे। अगर कभी भी एग्री वर्ड किसी सजेशन के साथ आता है योर सजेशंस, तो आप यूज करोगे टू प्रेपोजिशन का। I will agree to your suggestion. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, टू। तो फिलहाल आज की क्लास में तो बस इतना ही। आशा है आज की वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी और आपके प्रेपोजिशन से रिलेटेड जो डाउट्स थे वो थोड़े बहुत क्लियर हो गए होंगे। तो वीडियो हेल्पफुल लगी हुई तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना, साथ ही साथ प्यारा सा कमेंट भी कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.